यह रहा मेरा सांभर और चतनी देखिए कितना सुन्दर कलर आया है और इस दोनों का रेशिपी हम इस वीडियो में देने जा रहे हैं तो आगे देखिए आप कैसा बना है मेरा दो अखे होंगे तो आज मैं फिर हाजिर हूं नई रेशिपी के साथ तो आयों यह बताती मैं क्या बनाने जाREAM हूं आज मैं बनाने जा रहे ही हूं सांभर और चतनी सांभर और चतनी तो आप लुग जानते ही होंगे रवब étant आप रोसा-पॉ जिख्री गाओा भी है लकिको चितरीबॉतार किम आपने मि मुणर करेफ़ me तो अभी मैं बता रही हूं चट्णी का एसपी दे रही हूं फिर समभर तदूंगी ये देखिए फ्रेंग्स मैं डोसा के लिए छट्णी बना रही हूं तो उसका ये चने डाल और मुण धलीका तो इसको थोड़ा सा मैं यहां घास पर तो कखाय चाहा दी हूं इसको ता से इस पर रोस्ट कर ले रहें हूं… तो हलका सा क कखाय करी अब इसमों हो गया है तो तरना से यह तरह JUST कर लेना है का अगर में तयक्स देख्या टाल दॉह यह भूल है जब सुखा भूजना है तो टेल बगर नहीं डालना है अब इसको में एक प्लेट में निकाल लेगी अब इसी कराही में ये जो मूंग फली लिये थे हम इसको भी ऐसे फ़र ग्रास धीमा करके इसको भी तब तब सरोस्त कर लेता है ये देखे मेरा मूंग फली भी इस तरह से और की प्लेट मीं लेगे इससे क्या थूरा से खाट रहो है फिरी ए से जर्म मूंग फली निक होते इसको शलेते हिटा शआट निकोंगाठे वसैया चलेगा तरह यो मूंग जखा दीकर देंगी कि इस सो तरह से खेंव बश़नेरी आपको और मूंग प्ली का बिश्यास भी यह देखिए इस बावल में अभी यह जो चैना दाल हमने रोस्ट किया था इसको डाल दे रही हूं और यह मूल फली जिसको अच्छे से छिल लिए है एक दो रह गया उसे कोई दिक्कत नहीं है वह भी टेस्ट अच्छा लगता है इसको भी इसी में डाल दे रही हूं और इसमें दो इंग्रीडियन्स और डालूंगे थोड़ा सा अभी क्या करें हूं कि पानी डाल की इसको फूल ने डाल रही हूं आधे गंटा में अच्छे से फूल जाएगा उसका जिस समय में मैं इसको फाइन पेस्ट बनाऊंगी उसमें दिखांगी और क्याक्या में डाल तब इसको आधे गंटा के लिए छोड़ दे रहा है तो ये देखिए उस समय जो हमने मूंग फली और चैने डाल को आधे गंटा पानी में डाला था ये इस तरह से फूल गया है अब इसको हम एक मिक्सर गैंडल में डाल गया है इसका अच्छे से पेस्ट मतब थ्रस पतला ह देखितानाव जादा दीर का में डाल दीये हैं अब हम जाते हैं सब्सक्राइम हो इस कि नारियल के दाल सकते हैं आप इसों सोबनितिव आपके पास तो नारियल का जो बुरादा होता है, कि दॉलता है। इसे आप इसमें डाल सकते हैं, इस से भी टेस्ट भुरादा उता है चत्नी का लिगा है। देFricks अ position देखें हम कि इसको 3 चम्मच नारियल का बुरादा लिये हैं, इसको इसमें डाल रहे हैं अब यह टेस्ट के लुशा इसमें नमक जाएगा, स्वाध के लुशा यह देखिए, और इसमें 2 चम्मच दही डाल रहे हैं, अगर डही नहीं है तो आप इम्ली का पल्प मिध डाल सकते हैं, अब इसमें फोरा सा पानी डाल रहे हैं, अब हम इसको मिक्सेर ग्राइंडर में कर लेते हैं और दिखाते हैं आपको किस तरह का इसका बेस्ट होना चाहिए अब यह देखिए मेरा चट्टी बिल्कुर इस तरह से पिसकर तयार हो गया है अब हम इसको क्या करते हैं कि एक बावल में निकाल लेते हैं यह देखिए इस तरह से अगर आपके पास दही नहीं है इमली का पल्प भी नहीं है तो इसके जगह पे आप नीम्बू भी इस्तेमाल कर सकते हैं यह देखिए इस तरह से मेरा चटनी तयार हुआ है और अब हम इसमें इसको छौकते हैं तो इसके लिए यह कल्चुल चढ़ा दिये हैं इसमें हम डाल रहे हैं थोड़ा सा तेल आपको अगर मन है तो इसमें मीर्ज पॉड़र भी आप तेल में छौकने के समय डाल सकते हैं चथनी मीर्ज पॉड़र भी डाल सकता काने में म अगर आपको तीक हम पर्संद अब वहाँ चाटनी यह में तेल मेरा चटनी बन गया है अब हम आपको दिखाते हैं अब सांबर बनाने जा रहे हैं तो उसका recipe दिखाते हैं कैसे बनाते हैं तो यह देखिए हमने जो सामाने आ रखा है जो इंग्रीरेंस है यह एक कप राहर दाल है जिसको तुर दाल भी बोलते हैं एक कप राहर दाल होगे आई इसमें जो बेजीटेबल्स पढ़ेगा वह झाचन कहते हैं यह कुछ सहाजन था मेरगे रहे हो स्वाणा मियां मूह मिन दन于 रांदयागे यह गाजर है यह विंडि है यह प्याज है प्याज को भी स्थरult च्छोटा च्छोटा कर लिया बभूदा कर लिया हैं और यह लाधके का कुछ तुकरा है और यह देखिए सिमरी लान मिर्च मे रामक लिए हैं हमने जिसे स्वादर करन सार उसमें डाले तो पहले करते हैं धगो Alert t directly पानी से अच्छे सब लिया एंब मिसे कूकर में डाल दिये तरह स्थार्थ यह इसी कप से ज़र जाइए रहे हैं स्टार्टिंग में ज्यादा पानी नहीं डालेगा नहीं तो कुकर में उपर से सीटी के पास से फेल रहता है थोड़ा सा और ले रहे हैं यह धाई कब पानी दे रहे हैं अब इसको हम गैस पे चाहा दे रहे हैं और इसमें अब हम नमक डाल रहे हैं इस तरह से स्वाद करा हम सार क्योंकि और सब्जी जब भूजेंगे तो उसमें भी नमक डालेंगे इसलिए उसी अनुसार हमको दाल में नमक डालना है और यह थोड़ा सा हल्दी बॉडर इस तरह से डाल दिये अब इसको हम 3-4 सीथी आने सब्जी का तयारी करते हैं जो कि यह दाल जब तक फोड़ा है तब तक हम सब्जी का तयारी करते हैं तब तक हम इधर वाले गैस पर कर दे रहे हैं यह देखे फ्रेंच मेरा कराही गर्म हो गया है अब हम इसमें सरसो का तेल डाल रहे हैं आपको जिस तेल में बनाने की इच और यह जो मेत्की दाना मिलेतों इसकों झाल दे रहे है और यह लेट पत्ता बहुत आपटा करीपता काख्षा प्रुस पाता सांवर नहीं को इसके बार और अर्भून इसमें प्याल दाल दे रहे हैं सब्सक्राइब प्याज डाल रहे हैं प्याज को लॉल होने तक नहीं भूरना है ना सलका से भूरना है क्योंकि कामबर में प्राइब प्याज भी रहता है तो अथा लगता रिखना है बाद दो तील वाइब इसको चला देना है अब हमिशी समय यह गाजर डाल दाल के तक अब को मिशी समय डाल दे रहे हैं अब को जो सब्जी लेने का मदा हैं यह यह से ज़से किसमें सब्सक्राइब कलें। लेकिन यह सब बाइगान हो गया धिंदी कुछी लेगा हम दंदी लालता है चुछ लोलोझा नहीं दालते हैं तो तो मैरेख आध्यर लगता लिगटार लेगा आपको नहीं पष्मित नहीं लिजेगा जो सब्दी आपको अछ्छा लगता हम रही ह डालाइगा बीम्स बगर आपके पास है तो भी दाल सकते हैं ये देखें गाजर बगर इससे भी राचा हलका है इसका कच्छापन हट गया है अब इसी समय हम इसमें ये लॉकी जो लिये हैं वो दाल देने आपके पास अगर वो सब्सक्राइब आता है पता में आप लोग उसको क्या बोलते हैं हम लोग विहार में उसको खोगा बोला जाता है वो है तो भी देशकते हैं और ये जिंडी भी है मिची समय दाल दे रहे हैं अगर आपको मेरा ये बनाया हम सामधर पसंद आता है अश्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और आपनों कैसे बनाते हैं जोई कॉमेंट कीजेगा मेरा बनावा कैसा लगा आपको बनाते हैं सबका बनान रवा जीका अलाग तो तरीका चैनल हो जाता है ये जो मेरा बैगन बचा हुआ है इसको इसी चमह में डाल लेगा है तमाटर को सब्सक्राइब के लाग्स में डालेंगे ये ज़िए बैगन डाल दिये हैं रखुकर में अब कीपी देने वाला है तीन से ताशी की ही लगाना है ज्यादा नहीं तो कि फिर सब्सक्राइब कर देंगे उसका से बहुत अच्छा है इसी समय हम क्या करेंगे ये तमाटर दाल देंगे दो मीदियम से तमाटर दालेंगे तमाटर दालेंगे तो अब नमक दालना जुरूरी है इसे तमाटर सब्सक्राइब कर दलता है तो नमक सा ध्यान पर दालना है तो इसी दाल मेरी मैंने नमक दालना है तो इसी तोरा सा नमक दालना है तो इस दाल मेरी नमक है तो सब्सक्राइब कर देंगे तो इसी दाल मेरी नमक है तो सब्सक्राइब कर देंगे देखे आपको पीखा जादा पसंद है तो आप जादा दाल सकते हैं और यह मेरा साम्वर मसाला है यह इस तरा मस्ते तीन समस्ते हैं जाले लें तो पानी दालें ताकि मसाला बूजियों जाने नहीं तरह चाहिए और इसको हरका सभी बूज देते हैं जैसे ही सामबर मसाला डालेगा आपका सब्गी तक पिष्वी इसी समय से बहुत अच्छा आले लाएगा यह देखे जहा जिला मसाला घ्यल भी जाने अगया है अब इसके हम एक और सी जाले में इसको होन मुसरें आपको दिखाये जिए इसके में छोड़ा साथ चीनी डाल रहा है आपको अगर गूर की इच्छा गूर भी डाल सकते हैं ज्यादा नहीं डाल रहा है आप ज्यादा की बिल्डा सब्सक्राइब शचा दो भी तो चीनी डाल रहा है एक इसे क्या होता है इसके शामबर काश्च कैस्छा कश्छा बहुत अच्छा लगता है देखता है अंने मार कि ये देखिए मेरा दानी हो गया है घप इस तरह से में घ Chap über a and voltyaris का में मिला देना में इस तरह से अब बिना पानी डाले अभी क्या कर्णादcję को में सबको मिला दिना है किकि सांभर में में झाल नहीं देखनांł सब्सक्राइब करें तो इस तरह से जितना पतला आता है इस तरह से इसको कर लिए इस तरह से अब यह मेरा सब्जी भी जो भूजे थे या तो आप इस डाल को ही करा ही में डाल सकते हैं सब्जी में इसको एक बार नंगे थोड़ा वे परामे तक यह सब्जी में डाल दे रहे हैं इससे क्या पता कि कुकर में डाल दे ले से सब्जी बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है और यह पानीत्वा सा कराही को अच्छा जाल आपके जो आपका यह मसाला लगा हुआ है चालतरफ इस तर में डाल दोगें बैसे डाल दीजिए इस तरफ से और एक वारा के मिक्स करदें रिखेर मिक्स हो गया यह मेरा नार्मल पानी है अप गर्म पानी भी डाल सकते हैं और यह इमली का ओंने वह पानी डालके रखा थो बस अब मेरा सामभर लगभव हो ही गया है इसको क्या करेंगे कि थोड़ा से भखना बंद करेंगे और फिर से गास ऑन करेंगे की और सी नहीं आना है बस हलका से भेपर बनने लागे लगे तो इसीसर में हम को गैस बंद कर देना है तो मेरा सामभर बन कर तयार होजाएगा फिर दिखाऊंगे माय अब कि मेरा सांबर कैसा बना ना यह दिख़गे सबजी खड़ा खड़ा ही हम रहने दिये हैं, अगर आपको जैसे मन है कि इसको मैस्क कर दे तो कर सकते हैं, लेकिन हमको खड़ा खड़ा ही सबजी अच्छा लगता है ये देखिए मेरा सामभर बनकर तयार है